Hello everyone and welcome to Education Achievers. I hope you all are doing well. Previous year question series में आज हमारी थर्ड क्लास है। दो क्लासेस हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। अगर आप लोगों ने वो दो क्लासेस मिस कर दी हैं तो प्लीज़ उन क्लासेस को आप ज़रूर से चेकआउट कर लीजिएगा। उनमें भी हमने काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स अच्छे से डिस्कस किए थे। ये इस सीरीज़ की आज थर्ड क्लास है और इससे कि आगे की क्लासेस अगर आप लोग मिस नहीं करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और उसके साथ साथ बेल आइकॉन भी प्रेस कर देना ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपका मिस ना हो। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास। पहला क्वेश्चन देखते हैं। थर्टी क्वेश्चन हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ये आज थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन है और आप लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हुए मैंने पहले भी बताया था, पहले आप लोग वीडियो को पॉज करना, खुद से आंसर करना कि इसका क्वेश्चन का आंसर क्या होता है, उस क्या हो सकता है, उसके बाद देखना आप कि मैंने इसका क्या आंसर बताया आपको। इस तरीके से आप लोगों को प्रैक्टिस करना है। तो ये मैचिंग से रिलेटेड क्वेश्चन है जिसमें लिस्ट वन में दिया हुआ है रिसर्च के टाइप्स और लिस्ट टू में दिखाया गया है रिसर्च के पर्पस। ओके, तो देखो मैचिंग क्वेश्चंस को सॉल्व करने का सबसे बेस्ट तरीका ये होता है, पहले आप लोग सबसे जो इजी ऑप्शन है उसको पकड़ लीजिए। यहाँ पर सबसे इजी रिसर्च कौन सा है? बेसिक रिसर्च, जिसके बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ। बेसिक रिसर्च का क्या मतलब होता है? जितनी भी थ्योरीज होती हैं, जितने भी प्रिंसिपल्स होते हैं, जैसे कि न्यूटन का लॉ है या फिर ग्रेविटेशन लॉ है, ये सारे ही हमारे बेसिक रिसर्च का पार्ट होते हैं। जितनी भी नई नई थ्योरीज आती हैं वो सब किसके अंडर आएंगी? बेसिक रिसर्च के अंदर। और इसीलिए बेसिक रिसर्च किस चीज़ का काम करती है? हमारी नॉलेज को इंक्रीज़ करने का काम करती है, नॉलेज इन्हेंस करती है हमारी। तो यहाँ पर देखो थर्ड वाला जो ऑप्शन है कंट्रीब्यूशन टू नॉलेज, यही इसका सही आंसर है। ठीक है, अब अगला देखते हैं अप्लाइड रिसर्च। अप्लाइड रिसर्च में हमने क्या देखा था? अप्लाइड रिसर्च का मतलब होता है ऐसी रिसर्च जो कि प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस को सॉल्व करने के लिए की जाती है, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, मतलब किसी भी प्रॉब्लम के प्रैक्टिकल सॉल्यूशन के लिए की जाती है, जो कि हम अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में करते हैं। अप्लाइड रिसर्च में बेसिकली क्या होता है कि बेसिक रिसर्च के जो थ्योरीज एंड प्रिंसिपल्स हैं उनको हम यूज़ करते हैं अप्लाइड रिसर्च में अपनी प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन के लिए। तो देखो to find practical solution to everyday issue, ये होगा इसका सही answer, because applied applied research में हम यही करते हैं, हम प्रैक्टिकल सॉल्यूशन देखते हैं किसी भी प्रॉब्लम का, वो एवरी एवरीडे लाइफ से रिलेटेड कोई भी इशू या प्रॉब्लम हो सकती है। अब आता है क्वांटिटेटिव रिसर्च। क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव रिसर्च के बारे में मैं आप लोगों को एक चीज़ बताती हूँ, जहाँ पर भी ऑब्जेक्टिव वर्ड आ जाए या फिर डिडक्टिव वर्ड आ जाए या फिर एक्सप्लेनेटरी वर्ड आ जाए, ये तीनों ही जो हैं कौन कौन से, एक तो ऑब्जेक्टिव, ठीक है, और दूसरा डिडक्टिव अप्रोच, और तीसरा क्या था, एक्सप्लेनेटरी।
एक्सप्लेनेटरी, ठीक है। तो जहाँ पर भी ये तीनों वर्ड आ जाएं, ये तीनों ही किससे रिलेटेड होंगे? क्वांटिटेटिव से रिलेटेड होंगे ये तीनों ही वर्ड। और इसके विपरीत अगर हम क्वालिटेटिव रिसर्च की बात करें तो क्वालिटेटिव रिसर्च में भी आपको तीन चीज़ें याद रखनी है। जहाँ पर भी सब्जेक्टिव आ जाए, सब्जेक्टिव वर्ड आ जाए, इंडक्टिव अप्रोच आ जाए या फिर एक्सप्लोरेशन की बात आ जाए, वहाँ पर हमारा क्या होगा? क्वालिटेटिव रिसर्च। ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पर देखो आप क्वांटिटेटिव रिसर्च लिखा हुआ है और ऑब्जेक्टिविटी की कहाँ पर बात है रही है इस सेकंड सेकंड ऑप्शन में, ऑब्जेक्टिव असेसमेंट। इसीलिए क्वांटिटेटिव रिसर्च का जो ऑप्शन हो जाएगा वो सेकंड ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वालिटेटिव रिसर्च में देखो यहाँ एक्सप्लोर करने की बात हो रही है, exploration of exploration and description of concepts. Exploration का क्या मतलब होता है? किसी चीज़ के बारे में हम जब नहीं जानते हैं ज़्यादा तो उसको एक्सप्लोर करने की, उसको ज़्यादा जानने की कोशिश करते हैं, उसको हम कहते हैं एक्सप्लोरेशन। ओके, ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया। आप लोग इसको हिंदी में भी देख लीजिए एक बार क्वेश्चन को। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है व्यवहारिक अनुसंधान। अगर आप हिंदी में देखोगे तो इसका आंसर आप देखते ही लगा दोगे, बिकॉज यहाँ पर लिखा हुआ है रोज़ रोज़मर्रा के मुद्दों का व्यवहारिक समाधान खोजना, और यहाँ पर भी व्यवहारिक लिखा हुआ है। ठीक है, बुनियादी अनुसंधान यानी कि ज्ञान में योगदान। मात्रात्मक अनुसंधान मैंने आपको बता दिया है, मात्रात्मक यानी क्वांटिटेटिव, जिससे वस्तुनिष्ठता से जुड़ा हुआ होगा वो, ऑब्जेक्टिव यानी वस्तुनिष्ठता। गुणात्मक अनुसंधान जहाँ पर हम खोज करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा जानने की कोशिश करते हैं कॉन्सेप्ट्स को, तो वो होगा गुणात्मक अनुसंधान का टाइप। तो यहाँ सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर टू, ए का फोर, बी का थ्री, सी का टू और डी का वन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। For building a professional environment of an educational institution, यानी कि किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में प्रोफेशनल एनवायरनमेंट को बिल्ड करने के लिए क्या करना चाहिए? एक टीचर को अपने स्टूडेंट से पूछना चाहिए दूसरे टीचर्स के टीचिंग मेथडोलॉजी के बारे में, क्या आपको ऐसा लगता है, क्या ये सही बात है, ऐसा होना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। A teacher must feel envious about other teachers professional achievement. क्या एक टीचर को दूसरों के प्रोफेशनल अचीवमेंट या प्रोफेशनल डेवलपमेंट से ईर्ष्या रखनी चाहिए अपने अंदर? ये भी बिल्कुल गलत बात है, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। Teachers must work as a team. सभी टीचर्स को एक टीम की तरह काम करना चाहिए, बिल्कुल पॉजिटिव स्टेटमेंट है। A senior teacher must encourage junior teacher to contribute in research and other academic activities for and for the institution. यानी जो एक सीनियर टीचर है उसको एनकरेज करना चाहिए, किसको? जूनियर टीचर्स को। किस लिए? ताकि वो कंट्रीब्यूट कर सकें रिसर्च में और अदर एकेडमिक एक्टिविटीज़ में, कहाँ पर? किसी भी इंस्टीट्यूशन की। ये भी बिल्कुल सही बात है, बिकॉज सीनियर टीचर्स को एनकरेज करना चाहिए अपने जूनियर टीचर्स को, ताकि वो भी आगे बढ़ें, वो भी मोटिवेट हों कुछ नया करने के लिए, कुछ नया सीखने के लिए। इसलिए यहाँ पर सी और डी हमारे सही ऑप्शंस हैं और जो ऊपर वाले दो ऑप्शंस हैं वो निगेटिव ऑप्शंस हैं। देखो, एक शिक्षक को अपने छात्रों से दूसरे छात्र दूसरे शिक्षक की शिक्षण पद्धति के बारे में पूछना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक शिक्षक को दूसरे शिक्षक की व्यावसायिक उपलब्धियों के बारे में ईर्ष्या महसूस करनी चाहिए, यही निगेटिव वर्ड है, इसे ही से कट जाएगा ये। शिक्षकों को एक टीम के रूप में काम करना चाहिए, करेक्ट। अब वरि, एक वरिष्ठ शिक्षक को कनिष्ठ, वरिष्ठ मतलब सीनियर, कनिष्ठ मतलब जूनियर, शिक्षक को संस्थान के लिए अनुसंधान और अन्य शैक्षणिक गतिविधियों में योगदान देने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, यानी कि एनकरेज करना चाहिए। तो हिंदी में तो बिल्कुल ही साफ हो गया कि ये दो ही स्टेटमेंट यहाँ पर ठीक हैं, इसलिए इसका सही आंसर क्या होगा, ओनली सी एंड डी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Arpit courses as online refresher courses are offered on Swayam platform by. Arpit courses जो कि रिफ्रेशर कोर्सेज हैं, कहाँ पर? स्वयं पोर्टल पर। रिफ्रेशर कोर्सेज कौन से होते हैं? जो टीचर्स के प्रोफेशनल डेवलपमेंट के लिए होते हैं, उनको हम रिफ्रेशर कोर्सेज कहते हैं। तो जो अर्पित कोर्सेज हैं, कोर्सेज का नाम है अर्पित, ये रिफ्रेशर कोर्सेज हैं, कहाँ पर? स्वयं पोर्टल पर। स्वयं जो कि आपके ऑनलाइन कोर्सेज होते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर जो रिफ्रेशर जो रिफ्रेशर कोर्सेज हैं वो कौन कंडक्ट कराता है, उनको कौन पेश करता है, किसके द्वारा पेश किए जाते हैं? UGC HRDC S द्वारा ओनली, या फिर PMMMNMTT centre द्वारा, या फिर national coordinators of Swayam courses. Nine coordinator nine coordinators होते हैं स्वयं के, जो कि मैं आपको अच्छे से इसकी ट्रिक भी बता चुकी हूँ किस तरीके से आपको याद रखना है कि स्वयं के कितने कोऑर्डिनेटर्स होते हैं, नाइन कोऑर्डिनेटर्स होते हैं, और उनकी ट्रिक भी मैंने आपको बहुत ईजी ट्रिक बताई थी याद करने की। ये भी आपसे कई बार पूछा जा चुका है स्वयं के नाइन कोऑर्डिनेटर्स के बारे में। तो ये आप लोग अपना एक होमवर्क की तरह लेना, आपको जाकर अगर आपको नहीं पता है तो आज जाकर आपको देखना है कि स्वयं के नाइन कोऑर्डिनेटर्स कौन से होते हैं। और अगर आप ट्रिक से याद करना चाहते हो तो मेरे चैनल पर playlist वाली लिस्ट में आप लोग जाकर देखना, वहाँ पर इजी ट्रिक्स वाले ऑप्शन में आपको मिल जाएगा स्वयं से रिलेटेड कोऑर्डिनेटर्स के बारे में। अगला है national resource centre in different disciplines. तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है option number four, national resource centres in different disciplines. क्योंकि UGC HRDC UGC higher education के लिए काम करता है और ये PMMMNMTT centres only, इसके बारे में मैं आपको डिटेल में बता देती हूँ इनके बारे में। कोऑर्डिनेटर्स तो हमने समझ ली हैं स्वयं के। तो देखो जो जो ये है ministry of human resource and development यानी कि MHRD, MHRD officially launched the online annual refresher programme in teaching. Arpit की फुल फॉर्म आ गई है, जो कि आपको याद रखनी है। अर्पित की फुल फॉर्म होती है annual refresher programme in teaching, ठीक है। इनको MHRD द्वारा लॉन्च किया गया था। कब लॉन्च किया गया था? 13 नवंबर 2018 को। Its initiative of online professional development of 15 lakh higher education faculty using the MOOC platform Swayam. MOOC का जो प्लेटफॉर्म है एक स्वयं, उस पर जो 15 लाख हायर एजुकेशन फैकल्टी है उनके लिए रिफ्रेशर प्रोग्राम चलाए गए थे। और ये किसके द्वारा शुरू कर किया गया था? अर्पित प्रोग्राम एमएचआरडी के द्वारा। कब किया गया था? 13 नवंबर 2018 को, ऑनलाइन प्रोफेशनल डेवलपमेंट के लिए। किसके? टीचर्स के। 15 लाख से ज़्यादा एजुकेशन की फैकल्टी के प्रोफेशनल डेवलपमेंट के लिए अर्पित रिफ्रेशर कोर्सेज शुरू किए गए थे। किसके द्वारा? एमएचआरडी के द्वारा। Therefore, Arpit courses as online refresher courses are offered on the Swayam platform by the National Resource Center in different disciplines. अब आ गया आपको अच्छे से समझ में। और इसके साथ साथ इसकी फुल फॉर्म भी आपसे पूछ सकते हैं, जो हमारा सेकंड ऑप्शन था P M M M N M T T. इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? इसकी फुल फॉर्म होती है Pandit Madan Mohan Malaviya National Mission on Teachers and Teaching. ये किसके लिए काम करता है? ये स्कीम काम करती है टीचर्स के प्रोफेशनल डेवलपमेंट के लिए, टीचर एजुकेशन के डेवलपमेंट के लिए, हायर एजुकेशन में भी और लोअर एजुकेशन यानी कि जो प्राइमरी लेवल की या फिर स्कूल एजुकेशन है वहाँ भी और हायर एजुकेशन में भी टीचर्स के डेवलपमेंट के लिए, टीचर एजुकेशन के डेवलपमेंट के लिए काम करती है ये स्कीम। तो ये हो गए हमारे दोनों ऑप्शंस। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is not a characteristics of a MOOC, it can be accessed. यानी इन चारों में से कौन सी मूक की कैरेक्टरिस्टिक नहीं है। ये भी आपका 2022 का ही क्वेश्चन है, सारे ही क्वेश्चंस 2022 के हम डिस्कस कर रहे हैं। तो देखो मूक जो है, मूक की फुल फॉर्म क्या होती है? मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज। ये ऑनलाइन कोर्सेज हैं जो कि सभी के लिए ओपन है। ओपन का मतलब है सभी के लिए, यानी any time anywhere anyone, कोई भी कभी भी कहीं से भी इनको एक्सेस कर सकता है। तो एनी टाइम भी बिल्कुल सही हो जाएगा, एनीवेयर भी बिल्कुल सही हो जाएगा, from any device having internet browser ये भी सही हो जाएगा, लेकिन ओनली इन दी क्लासरूम ये बिल्कुल गलत बात है, बिकॉज हमने पहले ही देखा any time anywhere anyone, कोई भी इनको एक्सेस कर सकता है, तो ये सिर्फ क्लास तक सीमित नहीं रहेंगे ये कोर्सेज। इसलिए यहाँ पर जो यहाँ पर नोट पूछा गया है तो सही आंसर क्या होगा? ओनली इन दी क्लासरूम, ये गलत होगा, बाकी के तीनों ही शामिल होंगे। ओके, अगला देखते हैं, Hypothesis that is alternative to null hypothesis is represented as. यहाँ पर बेसिकली ये पूछा गया है कि नल हाइपोथेसिस की जो अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस होती है उसको हम क्या कहते हैं। एक तरीके से अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस का यहाँ पर सिंबल पूछा गया है। एच नॉट कहेंगे, एच वन कहेंगे, एच एल्ट कहेंगे या फिर एच ज़ीरो कहेंगे, नॉट इक्वल्स टू ज़ीरो। तो देखो इसका सही आंसर होगा आपका एच वन। एच वन क्या होता है हमारा? Alternative hypothesis. The alternative hypothesis is represented as, इसको एच वन या एच ए के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। एच वन रिप्रेजेंट करता है हाइपोथेसिस ऑफ इंटरेस्ट को, इसका मतलब होता है हाइपोथेसिस ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है। और एच ए का क्या मतलब होता है? एच ए का मतलब होता है अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस। और ये अल्टरनेटिव हाइपोथेसिस या फिर हाइपोथेसिस ऑफ इंटरेस्ट किसके अल्टरनेटिव होती है? ये नल हाइपोथेसिस के।
और एक चीज़ आप, आप लोग हमेशा याद रखना कि अपने रिसर्च के दौरान हम टेस्ट किसको करते हैं, नल Hypothesis को। हमेशा टेस्ट की जाएगी नल Hypothesis, ओके। और अल्टरनेटिव Hypothesis नल Hypothesis का एक अल्टरनेटिव होता है, ओके। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Hypothesis इन रिसर्च मीन्स। जो Hypothesis होती है, Hypothesis के बारे में भी जितने भी टाइप्स हैं Hypothesis के, वो भी मैं आप लोगों को अच्छे से समझा चुकी हूँ, वो भी आप देख सकते हो क्लास। बहुत ही अच्छे तरीके से हमने पूरे कॉन्सेप्ट को समझा था। तो यहाँ पर कहा गया है Hypothesis इन रिसर्च मीन्स, आप सभी को पता है Hypothesis का मतलब क्या होता है। Hypothesis होता है एक गेस वर्क, एक इंटेलेक्चुअल गेस वर्क, ठीक है, एक टेंटेटिव सॉल्यूशन किसी भी प्रॉब्लम का। देखो, अगर आपकी कोई चीज़ खो जाती है, अगर आपकी वॉच खो जाती है या फिर आपकी गाड़ी की चाबी खो जाती है, आप सोचते हो कि मैंने आखिर कहाँ रखी थी, ठीक है। आपकी प्रॉब्लम क्या है कि आपकी चाबी खो गई, आपकी की खो गई, और उसको ढूँढने के लिए आप क्या करते हो, सोच विचार करते हो मैंने लास्ट टाइम कहाँ रखी थी, कहीं मैंने यहाँ तो नहीं छोड़ दी। तो आपने क्या किया, इंटेलेक्चुअल एक्टिविटी की, सोचा, किससे सोचा, अपने दिमाग से। ऐसे ही Hypothesis जो होता है किसी भी अपनी हमारी रिसर्च प्रॉब्लम का एक टेंटेटिव सॉल्यूशन होता है। तो ये, ये कौन सी एक्टिविटी हुई, ये आपके माइंड की एक्टिविटी हुई ना, तो इसीलिए इसको इंटेलेक्चुअल गेस भी कहेंगे, ब्रिलियंट गेस भी कहेंगे, इंटेलेक्ट, इंटेलिजेंट गेस भी कहेंगे, लेकिन निगेटिव गेस नहीं कहेंगे, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, 1, 2 एंड 3, और वो कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर 1 में। Option number 1 will be the correct answer. Intellectual guess भी होगा, ब्रिलियंट गेस भी होगा और इंटेलिजेंट गेस भी होगा। निगेटिव गेस नहीं होगा, बिकॉज निगेटिव नहीं होता है, एक टेंटेटिव सॉल्यूशन होता है किसी भी प्रॉब्लम का Hypothesis. अगला क्वेश्चन है, what is the full form of the software S P S S? S P S S होता क्या है? एस पी एस एस आपके सोशल साइंस में जो रिसर्च होती हैं, सोशल साइंसेज में जो रिसर्च होती हैं, उसमें स्टैटि-, स्टैटिस्टिकल यानी कि आपके डेटा के एनालाइज के लिए एस पी एस एस सॉफ्टवेयर का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर इसकी फुल फॉर्म क्या होगी, statistical package for social sciences या फिर statistical package for scientific survey या फिर special programme for social security या फिर scientific programme for social survey. इसका सही आंसर होता है option number 1, statistical package for social sciences. देखो, S P S S is a widely use software package for statistical analysis in the social sciences, यानी स्टैटिक्स का या डेटा को जब आप एनालाइज करते हो, स्टैटिक्स को एनालाइज करते हो, तब जिस सॉफ्टवेयर का आप यूज़ करते हो, किसमें, सोशल साइंस, सोशल साइंसेज में जो रिसर्च होती है उसमें, उसमें यूज़ किया जाता है एस पी एस एस सॉफ्टवेयर का, और उसकी फुल फॉर्म होती है statistical package for social sciences. Important concept है ये भी।
When communication contents are purposefully adjusted, adjusted to fit an ideology, the result will be, यानी कि जब कम्युनिकेशन को, किसको, संचार को या कम्युनिकेशन को, कम्युनिकेशन का जो कंटेंट है उसको एक उद्देश्यपूर्ण तरीके से एडजस्ट किया जाता है, समायोजित किया जाता है किसी एक ख़ास विचारधारा के अकॉर्डिंग, ठीक है, तो उसके रिजल्ट को हम क्या कहेंगे, तो परिणाम क्या होगा, इंटरनेशनलाइजेशन होगा, प्रमोशन ऑफ पीस होगा, या फिर उसको सोशल प्रैक्टिकेबिलिटी हम कहेंगे, या फिर पावर डिस्टोर्शन उसको हम कहेंगे। तो ये एक टेक्निकल टर्म है, एक तरीके से बात है पावर डिस्टोर्शन। पावर डिस्टोर्शन का क्या मतलब होता है कि जब कम्युनिकेशन कंटेंट यानी कि जो भी संचार की सामग्री है, जो भी हमें कम्युनिकेट करना था, उस चीज़ को हम समायोजित कर देते हैं, एडजस्ट कर देते हैं अपने उद्देश्य के अकॉर्डिंग, किसी ख़ास विचारधारा के लिए, उसको हम कहते हैं पावर डिस्टोर्शन। बस आप लोग ये नाम याद रखना, पावर डिस्टोर्शन का मतलब क्या होता है, जब हम अपनी कम्युनिकेशन को एक उद्देश्यपूर्ण तरीके से एडजस्ट कर देते हैं किसी विचारधारा के अकॉर्डिंग, उसको हम कहेंगे पावर डिस्टोर्शन। अगला क्वेश्चन है, what is the next term in this series. देखो ये Reasoning से रिलेटेड क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करते हैं, जिन लोगों को ये ईजी लगते हैं वो तो फ़ौरन कर लेंगे इस क्वेश्चन को, लेकिन जिन लोगों को नहीं आता है, जैसे कि आर्ट साइड के बच्चे हैं, उनको मुश्किल लगते हैं ये क्वेश्चन, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर तीन वो दिए गए हैं ग्रुप्स, ठीक है, तीन ग्रुप्स दिए गए हैं। आपको सबसे पहले ये देखना है कि इसका पहला ग्रुप, इसका पहला लेटर इस ग्रुप का, और इस ग्रुप का पहला लेटर और इस ग्रुप का पहला लेटर, इन दोनों में कितना गैप है। देखो बी के बाद ई आ रहा है, बी के बाद ई, कितना गैप है, बी के बाद सी डी, दो का गैप है। यहाँ पर कितने का गैप है, दो का। ई के बाद क्या आ रहा है, एच, एच और ई के बीच कितना गैप है, ई एफ जी, यहाँ पर भी दो का गैप है, यानी दो दो का गैप चल रहा है सबसे फर्स्ट लेटर में। तो देखो यहाँ पर भी जो फर्स्ट लेटर आएगा वो भी दो के गैप के बाद आएगा। एच के बाद क्या आएगा, आई जे, आई जे, इन दोनों को हम छोड़ देंगे और उसके बाद क्या आ जाएगा, के, ठीक है। तो देखो के कहाँ पर है, यहीं पर है। बाकी के ऑप्शंस देखने की नीड ही नहीं है, बट हम देख लेते हैं कि बाकी के ऑप्शंस को कैसे इन लोगों ने रखा है। एम, एम के बाद क्या है, ओ, एम एन ओ, यहाँ पर कितने का गैप है, एक का। ओ के बाद क्या है, क्यू, ओ पी क्यू, यहाँ पर भी कितने का गैप है, एक का। ऐसे ही अब यहाँ पर क्या आया हमारा, क्यू के बाद एक का गैप क्या हो, क्यू आर एस, आर को हमने छोड़ दिया, एक का गैप लिया और यहाँ पर हमने क्या लिख दिया, एस, तो के एस। उसके बाद ओ के बाद क्या लिख रहा है, क्यू, जो तीसरा वाला है हमारा, तीसरा वाला क्या था, के एस तक हम आ चुके हैं। तीसरा वाला था ओ, ओ के बाद है क्यू, ओ पी क्यू, एक का गैप है यहाँ पर भी, क्यू के बाद एस, क्यू आर एस, एक छोड़ा गया, ठीक है। ऐसे ही एस के बाद क्या आएगा, के आ चुका है हमारा, एस आ चुका है, इसके बाद तीसरा क्या आएगा, एस के बाद क्या होगा, एस टी यू, टी छोड़ दिया और फिर यू आ गया। इस तरीके से यह हो गया आपका सही आंसर। ओके, तो अब किसी भी तरीके से क्वेश्चन आ जाए आप लोग सॉल्व कर लोगे। यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, K S U, first option.
अगला क्वेश्चन है, which of the following is defined as a type of irrelevant conclusion fallacy in which a distracting element is introduced to obscure an opponent's position? यानी निम्नलिखित में से किसे एक प्रकार का अप्रासंगिक निष्कर्ष भ्रम के रूप में परिभाषित किया गया है जिसमें प्रतिद्वंदी की स्थिति को अस्पष्ट करने के लिए एक विचलित करने वाला तत्व पेश किया जाता है। सिंपली क्वेश्चन ये है कि उस टर्म को, उस फैलेसी को क्या कहते हैं जिसमें कि दूसरे बंदे को हम दूसरे पर्सन को डिस्ट्रैक्ट करते हैं। क्या करते हैं हम? डिस्ट्रैक्ट करते हैं, यानी कि मेन मुद्दे से ध्यान हटाकर किसी और तरफ उसका ध्यान लगा देते हैं, एक तरीके से डिस्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो वो किस फैलेसी का पार्ट होगा? सिंपल क्वेश्चन ये पूछा गया है। An appeal to emotion, appeal to inappropriate appropriate authority, argument ad hominem या फिर रेड हेरिंग। हमेशा याद रखना जहाँ पर भी डिस्ट्रैक्टिंग आ जाए, फैलेसी की क्लास भी मैं आप लोगों की ले चुकी हूँ, अगर आप लोगों ने वो क्लास नहीं देखी है ना फैलेसी वाली तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, बिकॉज मैंने इतने ईजी तरीके से सारी फैलेसीज़ को समझाया है। आप लोग एक बार ज़रूर से जाकर देखना उस क्लास को, उसमें मैंने सारी फैलेसीज़ बहुत ही अच्छे से, बहुत अच्छे एग्जाम्पल्स से आपको समझाई हैं। डिस्ट्रैक्टिंग की बात जहाँ भी आएगी वो होगा red herring fallacy. Red herring fallacy में क्या होता है कि बात तो होती है कुछ और, बट हम माइंड को डाइवर्ट करने के लिए कह देते हैं कुछ और। जैसे कि मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ। जैसे कि एक वो एक छोटा बच्चा है, वो बहुत ज़्यादा ज़िद कर रहा है अपनी मम्मी से, मम्मी मुझे तो ये खिलौना लेना है, मम्मी मैं इस खिलौने को लूँगा। मार्केट में जाकर वो मम्मी से ज़िद कर रहा है। अब उसकी मम्मी क्या करती हैं, उनकी मम्मी बोलती हैं कि बेटा जल्दी से घर चलो, मैंने तुम्हारे लिए बहुत ही अच्छी डिश बनाई है, मैंने तुम्हारे लिए पिज़्ज़ा बनाया है, ठीक है। तो उसने क्या किया, जो वो लेना चाह रहा था उससे उसका माइंड डाइवर्ट करने की कोशिश की, उसको डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश की और ध्यान कहीं और लगाने की कोशिश की। तो इस तरह की जो ये होती है जिसमें कि डिस्ट्रैक्ट किया जाता है, वहाँ होती है red herring fallacy. Okay, I hope आपको अच्छे से अब समझ आ गया होगा। Which of the following methods of teaching learning is teacher centric? ये तो बिल्कुल क्या कहें लड्डू क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। इसका आंसर क्या होगा, यानी कि इसमें पूछा गया है टीचर सेंट्रिक मेथड कौन सा है? Chalk and talk method, case studies discussion, activity based या फिर फील्ड वर्क। देखो फील्ड वर्क, एक्टिविटी बेस्ड, इसमें दोनों ही लर्नर इन्वॉल्व होगा तो ये लर्नर सेंट्रिक हुए। केस स्टडीज डिस्कशन ये भी, लेकिन चौक एंड टॉक जो चौक एंड टॉक जो होता है वो टीचर सेंट्रिक होता है, ठीक है। और ये एक पुराना मेथड है चौक एंड टॉक मेथड, अब नहीं होता। अब ज़्यादातर लर्नर सेंटर्ड जो मेथड होते हैं, चाइल्ड सेंटर्ड जो मेथड होते हैं, उनको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। But chalk and talk method को टीचर सेंट्रिक मेथड माना जाता है, जिसमें कि सिंपली टीचर अपनी बात को बच्चों के सामने रखता है, डिस्कशन ना होकर एक तरीके से लेक्चर्स दिया जाता है बच्चों को, ठीक है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, चौक एंड टॉक मेथड, यानी कि बोर्ड पर लिखना और बच्चों को समझा देना।
नेक्स्ट क्वेश्चन मैचिंग से रिलेटेड है, जिसमें लिस्ट वन और लिस्ट टू दी गई हैं। लिस्ट वन और लिस्ट टू में ये कम्युनिकेशन के टाइप से रिलेटेड है। लिस्ट टू में दिया गया है कम्युनिकेशन का टाइप, लिस्ट वन में दिया गया है उन कम्युनिकेशन का मीनिंग। सबसे फर्स्ट से स्टार्ट करते हैं प्रेयर इन साइलेंस, यानी कि साइलेंस में जब आप प्रेयर करते हो तो आप ज़ोर से तो बोलते नहीं हो, आप खुद से बात करते हो, ठीक है, आप खुद से प्रार्थना करते हो। और जब जब हम सेल्फ से यानी कि खुद से बात करते हैं तो वहाँ पर एक बात होती है इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन की। इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन होता है दो या दो से ज़्यादा लोगों के बीच आपस में बातचीत होना आमने सामने। इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन होता है जब हम खुद से बात करते हैं, जैसे खुद को मोटिवेट कर सकते हैं, प्रेयर कर सकते हैं, खुद को एनकरेज कर सकते हैं, ठीक है। तो प्रेयर इन साइलेंस क्या हुआ? इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन। सेकेंड है teacher talking to students outside the classroom, यानी एक टीचर अपने स्टूडेंट्स के साथ बात कर रहा है क्लासरूम से बाहर, तो एक ग्रुप में बात हो रही है, टीचर है और कुछ स्टूडेंट्स हैं, कुछ लोगों का समूह है। तो जब कुछ लोगों का समूह होता है तो वहाँ पर होता है ग्रुप कम्युनिकेशन, क्योंकि टीचर है और उसके कुछ स्टूडेंट्स हैं। अगला है the CEO of a company issues a circular to his subordinates. CEO higher position है, उसके सबॉर्डिनेट्स लोअर पोजीशन है। जहाँ पर भी हायर और लोअर पोजीशन पर हैं या फिर दो लोग जिनके आपस में बातचीत हो रही है, एक का लेवल हाई है, एक का लेवल लो है, वहाँ पर क्या होगा? वहाँ हमेशा होता है वर्टिकल कम्युनिकेशन। वर्टिकल कम्युनिकेशन का क्या मतलब होता है? वर्टिकल कम्युनिकेशन यानी ऐसे, एक होता है हायर पोजीशन पर और एक होता है लोअर पोजीशन पर पर्सन, इन दोनों के बीच आपस में बातचीत होती है, वो होता है वर्टिकल कम्युनिकेशन। यानी कि एक है सीईओ या फिर आपकी कंपनी के बॉस और आप हैं वहाँ के एम्प्लॉय। और इसके अलावा वर्टिकल कम्युनिकेशन के अलावा एक होता है हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन, वो होता है ऐसे। हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन क्या होता है? जिसमें सेम लेवल के लोगों के बीच बातचीत होती है, ठीक है, वो होता है आपका हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन। तो ये भी आप लोग याद रखना। तो हमारा फर्स्ट का क्या हुआ? इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन, क्योंकि खुद से बात हो रही है, टीचर स्टूडेंट से बात कर रहा है यानी कि एक ग्रुप में बात हो रही है, सीईओ कंपनी का अपने सबॉर्डिनेट से बात कर रही है यानी कि एक बात कर रहा है, यानी कि एक हायर लेवल पर है और एक लोअर लेवल पर है, सेम लेवल नहीं है दोनों का। Rumour mongering among employees of an organisation, employees के बीच अगर आपस में बातचीत हो रही है, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के एम्प्लॉयज़ हैं वो आपस में गपशप कर रहे हैं, यानी कि इनफॉर्मल वे में बातचीत हो रही है, कोई फॉर्मली बातचीत नहीं हो रही है, इनफॉर्म इनफॉर्मल वे में अगर बातचीत हो रही है तो इनफॉर्मल कम्युनिकेशन का दूसरा नाम होता है ग्रेपवाइन कम्युनिकेशन, ये आप लोग याद रखना। तो इनफॉर्मली अगर बात हो रही है तो वो होगा इनफॉर्मल कम्युनिकेशन यानी कि ग्रेपवाइन, ठीक है। तो देखो ए का थ्री कहाँ पर लिखा हुआ है, ए का थ्री यहाँ पर लिखा हुआ है, बी का फोर, सी का वन और डी का टू, इसलिए यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option number two. Okay, next question देखते हैं। A key component in Swachh Bharat Mission Gramin S L W M stands for, यानी कि स्वच्छ भारत मिशन जो लाया गया तो उसमें एक एस एल डब्ल्यू एम का मतलब क्या है, इसको मैं आगे अभी आपको बताऊंगी। एस एल डब्ल्यू एम की फुल फॉर्म आपको बतानी है, solid and liquid waste waste management या फिर sanitation and liquid waste management या फिर स्टेट लेवल वेस्ट मैनेजमेंट या फिर स्टेट लेवल वाटर मैनेजमेंट। तो देखो इसका सही आंसर है, आपको याद रखना है ये पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट से लिया गया है क्वेश्चन आपके UGC NET Paper-1 के पीपल डेवलपमेंट एनवायरनमेंट से ये क्वेश्चन आया है। इसका आंसर होगा solid and liquid waste management, S L W M. अब इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। देखो, टू एक्सिलरेट यानी कि तेज़ी लाने के लिए, किस में, इफर्ट्स में, to achieve universal sanitation coverage and to put the focus on sanitation, Prime Minister of India launched the Swachh Bharat Mission on second October 2014। यानी सार्वभौमिक स्वच्छता कवरेज प्राप्त करने के प्रयासों में तेज़ी लाने और स्वच्छता पर ध्यान केंद्रित करने के लिए भारत के प्रधानमंत्री ने 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत मिशन मिशन शुरू किया था। और उसी का एक पार्ट है ये जो आपने अभी देखा एस एल डब्ल्यू एम, जिसकी फुल फॉर्म क्या है, solid and liquid waste management. Okay, क्योंकि हमें स्वच्छ भारत अभियान चलाना है, स्वच्छता कवरेज प्राप्त करने के प्रयासों में तेज़ी लानी थी। ओके, अगला देखते हैं, arrange the following fossil fuels in increasing order of their carbon intensities. यानी निम्नलिखित जीवाश्म ईंधन को उनकी कार्बन तीव्रता के बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करें। यहाँ पर आपको बताना है कि जो कार्बन की इंटेंसिटी है वो नेचुरल गैस में ज़्यादा होगी, कोल में ज़्यादा होगी या पेट्रोलियम में ज़्यादा होगी। आपको ये बताना है इंक्रीजिंग ऑर्डर क्या होगा, यानी कि पहले सबसे कम, फिर उससे ज़्यादा, फिर उसके बाद। ठीक है, तो देखो यहाँ पर नेचुरल गैस है, कोल है और पेट्रोलियम है। तो सबसे कम किस में होगी, सबसे कम होगी ए यानी कि नेचुरल गैस में, उसके बाद होगी सी यानी कि पेट्रोलियम में, और सबसे ज़्यादा जो कार्बन की इंटेंसिटी, सबसे ज़्यादा जो कार्बन रिलीज़ करता है वो करता है कोल। तो यहाँ पर देखो सही आंसर क्या होगा, ये पहले ही शो हो गया, ए यानी कि नेचुरल गैस सबसे ज़्यादा कार्बन इंटेंसिटी होगी, दूसरा पेट्रोलियम और सबसे ज़्यादा होगा कोल, यानी ए, उससे ज़्यादा सी और उससे ज़्यादा होगा बी। ठीक है, राइट आंसर यहाँ पर क्या हुआ, ऑप्शन नंबर वन। अगला क्वेश्चन है acronym N C V E T represents. जो एन सी वी ई टी है उसकी फुल फॉर्म क्या होगी, national commission for vocational education and training या फिर national council for vocational education and training या फिर national council for vocational education and testing या फिर national commission for virtual education and training.
ठीक है, इसका आंसर क्या होगा? National council for vocational education and training होगा या फिर national commission for vocational education and training होगा? इसका सही आंसर होगा option number two, national council for vocational education and training. ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। फुल फॉर्म भी आपको याद होनी चाहिए, जैसे कि अर्पित की फुल फॉर्म आपको याद होनी चाहिए और दीक्षा की फुल फॉर्म आपको याद होनी चाहिए, और भी जैसे प्रज्ञता है एक, तो ये जितनी भी नई नई स्कीम्स हैं जो गवर्नमेंट द्वारा लॉन्च की गई हैं, इन सभी के फुल फॉर्म आपको आनी चाहिए। ओके, तो ये आज के क्वेश्चंस थे। आई होप कि आपको आज के क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे, अच्छे से आपने प्रैक्टिस किया होगा। अगर आपको आज के क्वेश्चंस थोड़े से भी हेल्पफुल लगे हों और आज की क्लास थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर मत जाना ताकि आगे वाली क्लासेस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। मिलते हैं अगले, अपनी अगली क्लास में। Thank you so much and take care.